राधे राधे, जय श्री कृष्णा। Kahani Sangrah में हमारे सभी श्रोताओं का हार्दिक अभिनंदन है। भक्तों, आज की वीडियो में हम वैशाख माह के बारहवें दिन की कथा के रूप में बारहवें दिन के महात्म्य को श्रवण करेंगे। इससे पहले मैंने वैशाख महात्म्य के अगले ग्यारह दिन की कथा के वीडियो अपने चैनल पर डाल रखे हैं। यदि किसी कारणवश मेरे किसी श्रोता बंधु ने इसका श्रवण नहीं कर पाया हो तो मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट में जाकर संपूर्ण महात्म्यों को श्रवण कर वैशाख माह के पुण्य फल के भागीदार बन सकते हो। वैशाख माह को मादम मास के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यह मास श्री हरि विष्णु को इतना प्रिय है कि उन्होंने इस मास को अपने नाम की संज्ञा दी है। भगवान विष्णु का प्रिय मास होने के कारण इस मास का महात्म्य ऋषि मुनियों द्वारा लिखा गया है। वैशाख माह में कुल 25 अध्याय हैं। मैं प्रत्येक दिन आपके लिए एक दिन की कथा का महात्म्य लेकर आती हूँ। आइए बारहवें अध्याय का शुभारंभ भगवान श्री हरि विष्णु की स्तुति से करते हैं। हे हरि, ब्रह्मा, वरुण, इंद्र, रुद्र और मरुद्रगण सभी दिव्य श्लोकों द्वारा सदा आपकी स्तुति करते हैं। साम देव के गाने वाले अंग, पद, क्रम और उपनिषदों सहित Vedas द्वारा जिनका गान करते हैं, सभी योगी जन ध्यान में स्थित तदगत हुए मन में आपका दर्शन करते हैं। तथा देवता व असुरगण जिनके अंत से अनभिज्ञ हैं, उन परम पुरुष नारायण देव को मेरा नमस्कार है, नमस्कार है। आइए इससे आगे के अध्याय में मैथिली नरेश मुनि श्रेष्ठ से कहते हैं, हे मुनिवर, आपने मुझसे जो वैशाख माह के धर्म कहे वे बेहद सरल और सुलभ हैं। इन धर्मों को करने से श्री हरि विष्णु तत्काल प्रसन्न हो धर्म अर्थ काम मोक्ष प्रदान करते हैं। फिर भी ऐसे वैदिक धर्मों से संसारी लोग अनभिज्ञ हैं, अर्थात वैशाख धर्म का ज्ञान नहीं है। जो धर्म पालन मात्र से जगत पिता विष्णु शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं, वे धर्म संसार में गुप्त रखने योग्य हैं। वैशाख माह में धर्म का पालन करने वाले राजा के राज्य में कोई भी नरक में नहीं जाता था। इससे यमलोक सूना हो गया। यमराज ब्रह्मा जी की शरण में जाते हैं और अपना दुख सुनाते हैं। इससे आगे की कथा में यमराज जी बोले, हे शंभु ब्राह्मण देव, मेरी बात ध्यान से सुनो। मेरा तो लोप ही हो गया। मैं मरने से अधिक अपने पद के खंडन को अधिक मानता हूँ, अर्थात मेरे पद का लोप हो जाना मेरी मृत्यु के समान ही है। हे कमलासन, अपने स्वामी के यहाँ रहकर उनके द्वारा नियुक्त किए गए कार्यों को जो सेवक नहीं करता उसे घुन की योनि प्राप्त होती है। जो बिना कार्य किए भोजन ग्रहण करता है वह त्रियक योनि में जा तीन सौ कल्प तक नरक भोगता है। जो निस्साह आलसी होकर अपने स्वामी का कार्य पूरा नहीं करता वह घोर नरक की यातना भोगकर अंत में कोये की योनि को प्राप्त होता है। जो अपने कार्य के लिए सदा तत्पर रहता है और स्वामी के कार्य को बिगाड़ देता है वह तीन सौ कल्प तक चूहे की योनि को प्राप्त करता है। जो व्यक्ति कार्य की सामर्थ्य होने पर भी घर में पड़ा रहता है वह बिल्ली की योनि को प्राप्त करता है। सो हे देव, मैं आपकी आज्ञा से प्रजा के कर्मों अनुसार उनके द्वारा किए गए पुण्य और पाप कर्म को धर्मशास्त्र को जानने वाले मुनियों द्वारा भली भांति विचार करके कल्प के आज वर्तमान में जो दंड निश्चित होते हैं वही देता हूँ। हे प्रभु, अब मैं आपके द्वारा दिए गए पद का पालन करने में असमर्थ हूँ, क्योंकि पृथ्वी लोक के कीर्तिमान राजा ने पृथ्वी से आपके नियमों को उखाड़ कर फेंक दिया है। इस राजा के भय से समुद्र पर्यंत सभी पृथ्वी के मनुष्य वैशाख माह के कर्तव्य धर्म का पालन करते हैं। प्रजा जनों ने सभी पितरेश्वरों की पूजा, अन्न, अष्टोवादी यज्ञ, सब शुभ कर्म, सांख्य योग, प्राणायाम करना, होम और स्वाध्याय आदि का नाम लेना तक छोड़ दिया है तथा अनेकों प्रकार के पाप करने पर भी उनके वंश के, माता के वंश के तथा ससुर तक के वंश की छब्बीस पीढ़ियों तक के पितरेश्वर सभी पापों से मुक्त होकर दिव्य देव को धारण कर यम मार्ग को छोड़कर विष्णु लोक भगवान श्री हरि के धाम को चले गए हैं। अतः आपने मुझे जो पद दिया है उस पद पर मुझे रखने की अब कोई आवश्यकता नहीं है। अर्थात अब पृथ्वी लोक से सभी पाप मुक्त होकर हरि धाम जा रहे हैं, फिर यम लोक में मेरी क्या आवश्यकता। अब मैं आपका दिया दंड और पट आपके चरणों में रखता हूँ। हे ब्राह्मण देव, जो पुण्य अनेकों तीर्थ स्नान से, दान, व्रत, तप व अनेकों प्रकार के धर्माचरण प्रयास में पतन होने से, युद्ध भूमि में मरने या मारने से, यज्ञादि से देवगति नहीं मिलती, वो मेष की संक्रांति में प्रातः स्नान कर भगवान श्री हरि का पूजन कथा व वैशाख महात्म्य सुनता सुनाता है, उसे यथोचित वैष्णवी धर्मों का संपादन करे, वह निश्चय ही विष्णु लोक का अधिपति हो जाता है। राजा की आज्ञा से वैशाख के धर्म मात्र से सभी प्राणी विष्णु लोक चले जाते हैं। अतः यह राजा मेरा और आपका परम शत्रु है। हे जगतपति, इस राजा का निग्रह करना उचित है। यदि हम इसकी अपेक्षा कर देंगे तो केवल श्री हरि विष्णु भगवान के चरणों का आश्रय लेकर यह राजा इस संपूर्ण लोक को विष्णु लोक में ले जाएगा।
इसमें तनिक भी संशय नहीं है। इस कीर्तिमान राजा ने मेरी लिफ दूर कर दी है, ऐसा किसी भी क्षत्रिय ने आज तक नहीं कर पाया। हे प्रभु, पट मार्जन की बात तो पुराणों में भी नहीं लिखी है, न सुनी है। इस राजा के अलावा भगवान के कार्यों में सदा तत्पर रहने वाला आज तक पृथ्वी पर कोई नहीं हुआ जिससे पट मार्जन की घोषणा कर दी हो तथा यम मार्ग जाने का रास्ता रोक दिया हो। इसके साथ ही वैशाख महात्म्य के बारे में दिन की कथा को हम यहीं विश्राम देते हैं। आप आपके परिवार पर सदा श्री हरि विष्णु सहित भगवती लक्ष्मी की कृपा दृष्टि बनी रहे, इसी शुभकामना के साथ इससे आगे की कथा का महात्म्य आप अगले वीडियो में श्रवण करेंगे। अगर आपको प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।